Hey guys, this is my YouTube channel. Welcome back. Before we start, make sure you click on the subscribe button. Let's start. अभी ज़्यादा वक्त तो आपका मैं लूँगा नहीं, लेकिन आ, मैं इतना सा आपको बता दूं, अभी हाल ही में है जो B S E B twelfth का जो रिजल्ट आया है उसमें लेकर है जो काफ़ी सारे बच्चे को है, काफ़ी सारे बच्चों को जो है आ, वो मार्क्स को एल्गोरिथम को लेकर है जो थोड़ी प्रॉब्लम है। तो इसके लिए है जो अभी ये तो डिसाइड बी एस ई बी ने नहीं किया है अभी तक ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन के बेस पर कि रेवलेशन, रिचेकिंग, रिटोटलिंग या फिर जेरोक्स कॉपीज़ के लिए है जो कौन कौन से आपको ऑप्शंस दिए जाएंगे। और एक स्पेशल थिंग मैं आपको ये बता दूं, लास्ट में एक अच्छी शानदार बात भी बताऊंगा, because this is your career. ये आपके एक जीवन में आप एक ही बार मुझे लगता है ट्वेल्थ करोगे और वो भी अगर बेटर हो जाए, बेस्ट हो जाए, तो आपका है जो ये एक यादगार चीज़ें रह जाती है। मैं जो रेवलेशन, रिचेकिंग, रिटोटलिंग के लिए है जो अगर है जो किसी बच्चे के हैं जो किसी सब्जेक्ट में है जो आ, किसी स्पेशल सब्जेक्ट में है जो लेस मार्क्स है, तो लेस मार्क्स के बेस पे बेसिस पे है जो इतना नहीं कह सकते हैं अपन। अगर एक्सपर्ट्स भी अगर इसके बारे में अगर जानकारी लेवे या फिर उस पर थोड़ी सी रिसर्च करें कि आ, सिंगल सब्जेक्ट में है जो बच्चे के है जो या फिर लेस मार्क्स है, तो ऐसा होना कभी कभार मिस्टेक हो जाती है। तो फिर वहाँ पर है जो आपको ऑप्शंस दिए जाते हैं जो कि मैं आपको बता रहा हूँ रेवलेशन, रिचेकिंग के बारे में। और उसके अलावा है जो किन्हीं बच्चों को है जो मार्क्स के एल्गोरिथम को लेकर है जो प्रॉब्लम रहती है, ये उनके लिए भी है। <clears throat> उसके अलावा है जो आ, सबसे बड़ी बात जो आती है, आ, कोई बच्चा है जो पढ़ने में होशियार है, उसके लेस मार्क्स है, मिनिमम मार्क्स है, कम मार्क्स है, आ, बिल्कुल जो प्राप्तांक है वो बहुत आ, कम है, तो उनके लिए भी है ये है एक बेटर ऑप्शन है। और जो नॉट क्वालिफाइड है या फिर है जो पास ही नहीं है, थर्टी थ्री जो मार्क्स की थर्टी थ्री प्रतिशत जिसको आप कहोगे, जिसको आप परसेंटेज आप इंग्लिश में बोल सकते हो, लेकिन ये जो एक क्राइटेरिया है ये बी एस ई बी ने डिसाइड किया है और लगभग है जो रिजल्ट डिक्लेयर हो ही चुका है।